Hello everyone, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है राजेश और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल tech vlog mantra मेरे साथ। आज का वीडियो दोस्तों काफ़ी बेसिक होने वाला है। मैं बेसिक से मेरा कहने का मतलब है कि आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि Gmail account आप कैसे बना सकते हैं अपने मोबाइल के अंदर। आप कहेंगे कि बहुत सारे लोग कि यार ये क्या वीडियो, आज का वीडियो तो बेकार है, इसके अंदर तो कुछ भी नहीं है, Gmail account तो बड़ा ही आसान है, काफ़ी लोग बना सकते हैं, कोई मुश्किल बात नहीं है। बिल्कुल मुश्किल बात नहीं है, बहुत सारे लोग बना सकते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी आज के टाइम पे भी जिनके पास फ़ोन तो है लेकिन उन्हें अपनी Gmail ID जो उनके फ़ोन के अंदर काम कर रही है, जो उनके प्ले स्टोर के अंदर ऐड है, वो उन्हें पता ही नहीं होती। दूसरी बात, अगर पता भी है तो उसका पासवर्ड उन्हें नहीं पता होता। तीसरी बात, जब भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जब नया फ़ोन लेते हैं तो वो क्या करते हैं कि किसी दूसरे ने उनकी उस टाइम पे हेल्प कर दी और उनकी Gmail ID बना के उनको दे दी, लेकिन उन्हें नहीं पता कि वो Gmail ID क्या है, उसका पासवर्ड क्या है। कई बार ऐसा भी होता है उन लोगों के साथ कि वो अपना जो Gmail ID है वो तो रिमूव कर देते हैं गलती से, उन्हें नहीं पता होता, या फिर वो अपने फ़ोन को रीसेट मार देते हैं तो उनका जो प्ले स्टोर है वो काम नहीं करता। तो इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। ये वीडियो सिर्फ उन लोगों के लिए है जो बिगिनर हैं, जिनको नया फ़ोन लिया हुआ है, या फिर जो अपना ईमेल आईडी नहीं जानते, या फिर जिनके पास Gmail ID थी लेकिन वो अब नहीं है या उसका पासवर्ड भूल गए हैं, तो वो नया कैसे बना सकते हैं। ये वीडियो सिर्फ उन लोगों के लिए है। तो कोई भी ऑफेंड मत होइएगा कि ये वीडियो बेसिक सा वीडियो बना के क्या दिखा रहे हैं, बेकार है। नहीं, ये सिर्फ उन लोगों के लिए है जिनको नहीं पता कि Gmail account आप अपने फ़ोन के अंदर, अगर फ़ोन नंबर भी नहीं है उनके पास तो भी आप कैसे बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को आरंभ करते हैं, पूरा देखना इस वीडियो को अंत तक।
तो दोस्तों आपको Gmail account बनाना है तो सबसे पहले आपको जाना पड़ेगा अपने ब्राउज़र के अंदर। यहाँ पे मैं Chrome का इस्तेमाल करने वाला हूँ। Chrome के अंदर जैसे ही आप पहुँचेंगे या फिर आप जो भी ब्राउज़र यूज़ करें उसके अंदर आपको Gmail sign up search करवाना है गूगल में। सबसे पहले लिंक आपको दिखाई देगा क्रिएट your Google account का, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ऑलरेडी मेरी तो यहाँ पे ऑलरेडी बहुत सारी Gmail ID दिखा रहा है, लेकिन आपको सीधा यहाँ पे जो ऑप्शन मिलेगा वो मिलेगा ऐड अकाउंट का, या फिर इसके अलावा दूसरा ऑप्शन भी मिल सकता है, वो ऑप्शन आपको आगे दिखाई देगा। Because मेरी यहाँ पे जो ईमेल आईडी है वो यहाँ पे ऐड हो चुकी है, तो that's why मेरे को यहाँ पे ऐड अकाउंट का ऑप्शन दिखा रहा है फिलहाल। तो ऐड अकाउंट के ऊपर जो मैं क्लिक कर दूंगा, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको जो ऑप्शन दिखाई देगा वो है, एक मिनट अभी आएगा, लोड हो गया। यहाँ पे आपको कुछ ऐसा ऑप्शन दिखाई देगा। इसके बाद यहाँ पे नीचे आपको कॉर्नर में मिलेगा लेफ्ट साइड में क्रिएट अकाउंट का ऑप्शन। इसके ऊपर आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे, for myself and to manage my business. For myself आप टैप करना है आपको। यहाँ पे आपसे जो पूछेगा वो है आपका फर्स्ट नेम। फर्स्ट नेम में आप जो भी डालना चाहें वो डाल सकते हैं, और उसके बाद मैं तो चाहूँगा कि आप अपनी जितनी भी रियल चीज़ें हैं वही यहाँ पे डालें। इसके बाद आपको करना है नेक्स्ट पे क्लिक। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपसे ये ऑप्शन पूछेगा आपका बर्थ से रिलेटेड डिटेल्स, मंथ आप डाल सकते हैं यहाँ पे जो भी आप सेलेक्ट करना चाहें। और इसके बाद यहाँ पे आपको डालना है नीचे अपना gender, female, male, rather not say, अगर आप नहीं बताना चाहते तो नहीं भी बताइए। कस्टम जो भी आप डालना चाहें तो वो डाल सकते हैं। इसके बाद आपको करना है नेक्स्ट पे क्लिक। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको ईमेल आईडी बनाना है अपना। अब आप ईमेल आईडी अपने फ़ोन नंबर से भी बना सकते हैं। यहाँ पे आपको नीचे यूज़ मोबाइल का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर नहीं यूज़ करना चाहते तो आप क्या कर सकते हैं, आप कोई भी अपने नेम के साथ, जैसे मेरा नाम है राजेश, लेकिन यहाँ पे राजेश नाम काफ़ी कॉमन है, तो आपको करना क्या है कि हर बंदे का नाम काफ़ी कॉमन होगा, एक बंदे का नाम बिल्कुल यूनिक तो नहीं हो सकता। तो आपको करना क्या है कि कुछ यूनिक नंबर्स या फिर किसी ऐसे सिंबल तो मैं भी शायद यहाँ पे नहीं चलें, आप कुछ ऐसे यूनिक नंबर का इस्तेमाल कर सकते हैं जो सिर्फ आप इस्तेमाल करते हैं या फिर आपको ज़्यादा ईजी तरीके से वो याद रहता है। तो यहाँ पे आप कोई भी नंबर टाइप कर सकते हैं, जैसे मैंने ये फ़िलहाल आपको दिखाने के लिए यहाँ पे कुछ भी टाइप कर दिया, ये बिल्कुल यूनिक है, रैंडम नंबर है। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको पूछेगा पासवर्ड। पासवर्ड में आप सेलेक्ट करना है, आपको सिंबल का भी इस्तेमाल करना है। यहाँ पे ऊपर मेंशन भी है, create a strong password with a mix of letters, numbers and symbols. तो आपको सिंबल का भी इस्तेमाल करना है, लेटर्स का भी इस्तेमाल करना है, अल्फ़ाबेट्स यानी और नंबर यानी कि न्यूमेरिक 1 से 10 के अंदर कोई भी आप चूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप पासवर्ड रख सकते हैं अपना, कोई भी पासवर्ड इस तरीके से रखना है, जैसे मैं आपको दिखा दूँ ABC और इसके साथ कोई भी सिंबल आपने हैशटैग ले लिया या @ ले लिया, तो आपको इस तरीके से, और उसके बाद आप कोई नंबर डाल दिए 1 2 3 4, या फिर कोई भी ऐसा नंबर जो रैंडम, जो इजी टू गेट नहीं है किसी को फटाफट से, वो नंबर कोई आपका मतलब ऐसा कॉमन नंबर मत रखिए जो ज़्यादातर लोगों के दिमाग में रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप पासवर्ड देखना चाहते हैं कि आपने सही टाइप किया तो वो आप देख भी सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पर डाला हुआ है। इस तरीके से आप कुछ भी पासवर्ड बना सकते हैं जिसके अंदर लेटर्स भी हों, नंबर्स भी हों और कुछ सिम्बल्स भी हों। और सिम्बल्स के साथ यहाँ पे आप जो कैप्स में भी इस्तेमाल कर सकते हैं लेटर्स का, या फिर आप इसको छोटा बड़ा इस तरीके से भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये सेम चीज़ जो ऊपर पासवर्ड है वही नीचे भी आपको डालना है, और मैं यहाँ पे सेम डाल के आपको दिखाता हूँ। और यहाँ पे हैशटैग हमने डाल दिया, @ डाल दिया और 1 2 3 4 ये ऊपर और दोनों सेम हो गए हैं। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है और आपका ईमेल आईडी जो है यहाँ, उसके बाद यस I am इन पे जैसे आप क्लिक करेंगे आपका जीमेल अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। इसके ज़्यादा मैं यहाँ पे बनाने वाला नहीं हूँ because मेरे लिए वो किसी काम का नहीं होगा, तो that's why मैं उसको नहीं प्रोसेस कर रहा आगे। तो एक इतनी सारी ईमेल आईडी है, एक और बना के फ़ायदा नहीं है, ठीक है। तो आपको सिर्फ यहाँ तक आप पहुँच जाएंगे, बस आपको यहाँ पे यस I am इन पे क्लिक कर देना है, आपका जीमेल आईडी क्रिएट और आप सीधे लॉगिन हो जाएंगे। ये तरीका आपको विदाउट मोबाइल नंबर के मैंने बताया है कि इसके अंदर आपको मोबाइल नंबर का इस्तेमाल नहीं करना, लेकिन मैं कहूँगा आपको कि आप मोबाइल नंबर अकाउंट बनने के बाद उसके अंदर प्रोफाइल में जाइएगा और वहाँ पे जाके अपना अकाउंट जो मोबाइल नंबर है वो ज़रूर इसके अंदर डालिएगा, ताकि कल को अगर कोई इशू आता भी है, अगर आप पासवर्ड भूल भी जाते हैं तो आपका मोबाइल नंबर ही यहाँ पे काम आएगा, ठीक है दोस्तों। तो चलिए इस वीडियो के अंदर सिर्फ इतना ही।
झुकी तेरी पलकों पे मिल जाए कोई निशान। तो दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो आपको? अगर ये जानकारी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना है, शेयर ज़रूर करना है, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है, बेल नोटिफिकेशन के लिए ज़रूर दबानी है ताकि आने वाले जितने भी वीडियोज़ हैं उनके नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलते रहें। जुड़े रहिए tech vlog mantra के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। जय हिंद, जय भारत।